Hello guys, once again welcome back to W S Cube Tech YouTube channel. I am Pranjal Mathur. तो आज अपन बात कर रहे हैं Transform Property की। तो बेसिकली अपन ने पहले वाले सेशंस में बात करी थी ट्रांसफॉर्म की दो ऐसी प्रॉपर्टीज की जिसका नाम था ट्रांसलेट एंड रोटेट। तो आज अपन बात करने वाले हैं ट्रांसफॉर्म की दो नई प्रॉपर्टीज के बारे में। तो आज जो दो, दो नई प्रॉपर्टीज है उनका नाम है skew and other one is scale. तो आज skew और स्केल के बारे में बात करेंगे। तो इनका मैं एक शॉर्ट डिस्क्रिप्शन दे देता हूं कि skew स्केल क्या करती है। तो skew क्या करती है, जितनी अपनी डिव है उसको रोटेट, उसको टिल्ट करके अपन को शो अप करेगी अपने एक्सिस के थ्रू। और स्केल क्या करेगी, स्केल अपन को जितनी अपनी विड्थ है और जितनी अपनी हाइट है उसको उसके मल्टीपल्स में काम करेगी। तो चलिए गाइस शुरू करते हैं अपने skew के साथ में and then we shift up to scale. तो अभी अपन skew के बारे में बात कर रहे हैं। skew क्या करेगी, ये अपने ग्राफ पेपर पे, ये अपने एक्सिस पे काम करेगी। तो ये अपने इसके अंदर अपन को इसकी डिग्री प्रोवाइड करनी पड़ेगी गाइस। तो ये रोटेट से थोड़ा सा अलग है। रोटेट को अपन को बताना पड़ रहा था कि ये रोटेट करेगी एक्स एक्सिस और वाई एक्सिस के अकॉर्डिंग, और skew में क्या होगा, ये अपन को इस एक्सिस पॉइंट के अकॉर्डिंग ये रोटेट नहीं करेगी, ये ये एक्सिस पॉइंट के अकॉर्डिंग और skew करेगी, ये एक्सिस पॉइंट के अकॉर्डिंग रोटेट करेगी। तो चलिए गाइस शुरू करते हैं अपने skew के साथ में। तो गाइस मैं आ गया हूँ ट्रांसफर फोल्डर के अंदर और यहाँ पर मैंने अपनी index two dot H T M L नाम की फाइल क्रिएट कर रखी है। इसको मैं अपने अपने एडिटर के अंदर ओपन करता हूँ। यहाँ पर मैं एच टी एम एल का स्ट्रक्चर रेडी कर देता हूँ, साथ ही साथ में स्टाइल टैग। यहाँ पर मैं एक डिव क्रिएट कर रहा हूँ जिसके ऊपर अपन skew की प्रॉपर्टीज अप्लाई करेंगे। यहाँ पर मैं इसकी मेन की क्लास कॉल करी है जिसको मैं विड्थ दूंगा 100 पिक्सल्स की एंड हाइट दूंगा 100 पिक्सल्स की and then the background colour मैं देता हूँ लाइट ग्रीन। इसके अंदर मैं कंटेंट लिख देता हूं, तो welcome to W S Cube Tech. अब मैं इसको अपने ब्राउजर के अंदर ओपन करता हूं। तो यहाँ पर ये मेरी डिव आ चुकी है जिसके अंदर welcome to W S Cube Tech लिखा हुआ है और साथ ही साथ मैं इसको एक मार्जिन प्रोवाइड कर दूंगा जिससे कि ये मेरे बिल्कुल व्यू पोर्ट के सेंटर में आ जाए, जिसको मैं margin auto and margin top से मैं कुछ दे देता हूँ अराउंड ट्वेंटी पिक्सल्स की एंड रिफ्रेश। तो गाइज मेरे पास यहाँ पर ये डिव आ चुकी है। अब मैं क्या करूंगा, इसको मैं होवर पे इसका मैं इफेक्ट शो करना चाहता हूं, तो डॉट मेन और कॉलन होवर। अब इसके अंदर मैं इसको एक ट्रांजिशन इफेक्ट दे देता हूं, फॉर एग्जांपल टू सेकेंड्स का, और मैं इसके अंदर ट्रांसफॉर्म एंड then skew. अब मैं skew के अंदर मैं इसको बताऊंगा कि मैं कितने डिग्री से इसको रोटेट या इसको मैं मूव कराना चाहता हूं। फॉर एग्जांपल मैंने दे दिया थर्टी पिक्सल, थर्टी मैंने दे दिया इसको thirty degree. File save and open in browser. तो यहां पर मैं जैसे इस पर मैं अपना माउस पॉइंटर लेके जाऊंगा तो ये क्या करेगी, ये हल्की हल्की सी टिल्ट होना शुरू होगी गाइस। तो वैसे ही जैसे इसको मैंने पॉजिटिव में दिया है वैसे ही मैं इसको नेगेटिव में भी दे सकता हूं। File save and refresh. जैसे मैं करूंगा तो ये नेगेटिव की तरफ मूव होना शुरू हो जाएगी। तो यहां पर तो हो रहा है कि जैसे जैसे मैं इसको डिग्री इंक्रीज करता जाऊंगा ये स्क्रू इसका इंक्रीज होता जाएगा। तो 90 डिग्री पे ये पूरी 90 डिग्री skew हो चुकी है गाइस। अब मैं क्या करूंगा, इसको मैं एक्स एक्सिस पर रोटेट यानी कि एक्स एक्सिस पे इसको skew करना चाहता हूं। File save and refresh. तो हुआ क्या गाइस, ये एक्स एक्सिस पर skew हुई। अब मैं बोलूंगा इसको वाई एक्सिस पे skew हो, तो ये वाई एक्सिस पर skew होनी शुरू हो जाएगी। तो ये होता है अपने skew का यूज कि किस तरीके से अपन इफेक्ट प्रोड्यूस कर सकते हैं skew की हेल्प से। अब अपन बात करेंगे स्केल के बारे में। स्केल क्या करती है, स्केल क्या करेगी, ये मेरी डिव्स को इंक्रीज करेगी विड्थ और हाइट के थ्रू। तो यहां पर मैं क्या करता हूं, इसको मैं एक डिव क्रिएट करता हूं। फॉर एग्जाम्पल इस डिव की जो विड्थ और हाइट है वो है 300 पिक्सल्स की विड्थ है, 200 पिक्सल्स की इसकी हाइट है। तो मैंने इसको बोला कि स्केल, मैंने आपको बताया था स्केल मल्टीप्लाई में काम करती है, तो मैंने इसको बोला स्केल 1.5। ओके गाइस, तो स्केल क्या करेगी, ये होगी इसकी विड्थ और ये होगी इसकी हाइट। तो मैंने इसको बोला कि जो इसकी विड्थ है उसको 1.5 टाइम्स इंक्रीज करना है और इसकी जो हाइट है इसको 2 टाइम्स इंक्रीज करना है गाइस। तो ये होता है डिफरेंस skew में, और अपन जैसे होवर में विड्थ और हाइट डाल देते थे वो उसको अपन एक पर्टिकुलर उसको अपन विड्थ और हाइट प्रोड्यूस दे रहे थे। तो अपन ने स्केल में बोल दिया कि इसको 1.5 टाइम्स इंक्रीज करना है और इसको 2 टाइम इंक्रीज करना है। तो चलिए गाइस इसको अपन देखते हैं कि किस तरीके से यूज होती है। मैं यहाँ पर ट्रांसफॉर्म हटा रहा हूं skew वाला और इसके अंदर मैं इसको बोल रहा हूं स्केल। अब मैंने इसको स्केल बोली, कौन सी टाइप की स्केल, मैंने इसको बोली 2.5, यानी कि इसको मैंने स्केल बोली 1.5 की, तो विड्थ से इंक्रीज हो और 2 यानी कि 2 टाइम्स इसकी हाइट इंक्रीज हो। फाइल को save and open in browser. अब मैं जैसे ही माउस पॉइंटर इसके ऊपर लेकर जाऊंगा तो गाइस आप देखोगे मैंने इसको बोला था 2 टाइम्स इसकी हाइट इंक्रीज हो जानी चाहिए। तो मैं इसके लिए अभी आपको विजिबल नहीं हो रहा हो तो मैं इसको इसकी जो मार्जिन है वो थोड़ी इंक्रीज कर देता हूँ।
तो जैसे ही मैंने इसको दिया तो जो इसकी हाइट है वो इंक्रीज हो गई, यानी कि हाइट जो थी इसकी 100 से इंक्रीज होकर वो 200 हो गई, और जो इसकी विड्थ थी 100 वो 100 से इंक्रीज होकर 150 पिक्सल्स हो गई। तो ये होता है कि किस तरीके से आप अपने आ, स्केल को यूज करते हो। अब मैंने बोला कि मेरे को सिर्फ और सिर्फ हाइट ही इंक्रीज करानी है, तो हाइट क्या होती है, वो अपनी वाई एक्सिस पर होती है। तो मैंने यहां पर जाके बोल दिया स्केल वाई। स्केल वाई क्या करेगा, स्केल वाई क्या करेगा, सिर्फ और सिर्फ उसकी हाइट इंक्रीज करेगा। मैं इसको आपको कोऑर्डिनेट्स के थ्रू समझाता हूं। ये मेरा ग्राफ है और यहां पर ये मेरी डिव पड़ी हुई है। तो मैंने इसको बोला कि इसको वाई एक्सिस के थ्रू इंक्रीज कराना है, तो जैसे जैसे मैं वाई इंक्रीज इंक्रीज कराऊंगा वैसे वैसे इसकी मेरी हाइट इंक्रीज होती रहेगी, बट आपकी जो विड्थ है वो सेम रहेगी। और मैंने इसको बोला कि एक्स एक्सिस से इंक्रीज कराना है तो मेरी जो है वो इसकी अब विड्थ इंक्रीज होगी। अब मैं इसकी एक्स कर देता हूं जिससे कि मेरी विड्थ इंक्रीज होगी। तो मैंने इसको बोला विड्थ इंक्रीज हो टू टाइम्स, यानी कि हम हंड्रेड से ये टू टाइम इंक्रीज हो, यानी कि टू हंड्रेड पिक्सल्स हो जाए। File save and refresh. तो गाइस आप देखा आपने कि किस तरीके से इसने अपनी विड्थ इंक्रीज कर ली। तो आई होप कि आपको आज तक की, मतलब मेरे पहले वाले सेशन से अभी तक की कॉन्सेप्ट समझ आया होगा। आज वाले में अपन ने बात करी थी skew और स्केल के बारे में। skew क्या करता है, skew उसके एक्सिस के थ्रू रोटेट करता है, और साथ ही साथ में स्केल क्या करता है, स्केल उसको अपनी विड्थ और हाइट इंक्रीज करता है टाइम्स में, यानी कि उसको मल्टीपल कर देता है जितना भी आप उसको प्रोवाइड करते हो। तो आई होप कि आपको अभी तक का कॉन्सेप्ट समझ आया होगा, जहां पर अपने ट्रांसफॉर्म प्रॉपर्टीज की बात करी, जिसमें अपन ने ट्रांसलेट, skew, स्केल और रोटेट के बारे में बात करी। So guys, thank you for watching this video and don't forget to hit the subscribe button. Thank you guys.